घ्यारवी और बारवी के लिए हिंदी जो पुस्तक है उसमें अभिव्यक्ति और माद्यम ये जनसंचार माद्यम और लेखन, स्रिजनात्मक लेखन, बिभारिक लेखन ये अधार और एचिक पाठे क्रम की पाठे पुस्तक है जिसको हम लोग कवर करेंगे पूरी बुक को हम लोग पढ़ेंगे और जानेंगे और समझेंगे कि अभिव्यक्ति और माद्यम आखिर है क्या चीज़ तो चलिए शुरू करते हैं आप जुड़े रहें इस वीडियो के लास तक और इस वीडियो में आप हर एक पाठ को अभिव्यक्ति और माद्यम के हर एक पाठ को आप जानेंगे पाठ होंगे विशव में आपको मैं बता दूँ कि इसमें पाठ कौन-कौन से हैं तो ये इसके पाठ हैballs पहले जनसंचार माद्यम फिर पत्तर कारिता के विविदायाम विविन माद्यमों के लिए लेखन पत्रकारिय लेखन विशेश लेखन स्वरूप और प्रकार फिर एकाई दो है हमारी कैसे बनती है कविता नाटक लिखने का व्याकरन कैसे लिखें कहानी डायरी लिखने की कला कथा पट कथा कैसे करें कहानी का नाटे रूपांतरन कैसे बनता है रेडियो नाटक नए और आप्रत्याशित विश्यों पर लेखन कारेलाई लेखन और पक्रिया सौवरित बायोडेटा लेखन रोजगार समंदी आवेदन पत्र कोश एक परिचे तो ये इसका कंटेंट है इस पुस्तक का तो चलिए शुरू करते हैं चैनल पे अभी नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें तकि आपके पास हर एक इस पुस्तक की वीडियो पहुंचे और आप इसे देखें शेर भी करें लोगों में और वीडियो को अंतक जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं और पढ़ते हैं इसका पाड संख्या एक तो रुकिए थोड़ा सा ये रहा पाड संख्या एक जिसको अभी हम लोग जानेंगे पाड का नाम है जनसंचार माद्यम और लेखन ठीक है ये यूनिट वन है जिसका नाम है जनसंचार माद्यम और लेखन तो बढ़ते हैं और जानते हैं इसको क्या है ये जनसंचार माद्यम और लेखन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस पार्ट में क्या क्या है संचार परिवाशा है उसकी और महत्व है और संचार क्या है इसके बारे में जानेंगे संचार के तत्व स्रोत जिसको कहते हैं सोर्सिस, एनकोडिंग, संदेश, माद्यम, प्राप्त करता, फीडवेक और शोर संचार के प्रकार है इसमें सांकेतिक संचार है, मोखिक और आमोखिक संचार, अंतावयक्तिक संचार, अंतरवयक्तिक संचार, समू संचार, जनसंचार, जनसंचार की विशेषता हैं, संचार के कारे हैं, जनसंचार के कारे हैं, सूचना देना, शिक्षित करना, मनुरंजन करना, अजंडा ताय कर करना निगरानी करना विचार विमर्ष प्रभाब तो चले शुरू करते हैं लिखा है कि मीडिया जब तक जन्ता को साथ लेकर नहीं चलेगी तक जन्ता भी उसका साथ नहीं देगी ऐसा प्रभाश जोशी जो है वो बरिष्ट पत्रकार है उन्होंने लिखा हुआ देखी मीडिया जब तक जनता को साथ लेकर नहीं चलेगी तब तक जनता भी उसका साथ नहीं देखी तो ये फुट वाल खेलते हुए आपको जनता दिख रही है तो एक नजर में संचार के विना जीवन संबब नहीं है मानस अवेता के विकास में संचार की सबसे महतरण बूमिका रही है संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के वीच सूचनाओं विचारों और भावनाओं का आदान परदान है इस तरह संचार एक प्रक्रिया है संचार क्या है एक प्रक्रिया क्या होती है एक विदी है एक मैथड है जो अपने विचारों को दूसरे विचारों तक पहुँचाते हैं वो एक सिस्टम है तो जिसमें कहीं तत्त्व शामिल हैं elements हैं वो सारे संचार की तो संचार के कहीं प्रकार हैं जिनमें मोखिक और हमोखिक संचार के अलावा एक तो मोखिक होता है जो बोल के हम संचार करते हैं एक बिना बोले भी संचार करते हैं इसके अलावा अंता वयक्तिक भी होता है अंतरवय यक्तिक भी होता है समू संचार होता है और जन संचार प्रमुक है जन संचार कही मावलू में संचार के अन्य रूपों से अलग है जन संचार इसको मास कम्यूकेशन केते है जन संचार सूचना, शिक्षा और मनरंजन के अलावा आजेंडा ताई करने का काम भी करता है बारत में जनसंचार के भिविन माद्यमों का प्रवाब बढ़ता जा रहा है जनसंचार माद्यमों का लोगों पर सकारात्मकता के साथ साथ नकारात्मक प्रवाब भी पढ़ता है इन नकारात्मक प्रवावों के प्रती लोगों का सचेत होना बहुत ही जादा जरूरी है तो चलिए पहले तो जानते हैं हम संचार की परिवाशा और क्या महत्व है जरह सोचिए कि आप भिना बात की रह सकते हैं सोचिए अभी सोच लीजी कि आप बिनाबाद की रह सकते हो नहीं रह सकते ना शायद नहीं अकेले पन और सोने के समय को छोड़ दिये जाए तो हम आप अधिकान समय अपनी छोटी छोटी जडूरतों को पूरा करने या अपनी भावनाओ और विचारों को प्रकट करने के लिए एक दूसरे से या समू में बाचित या संचार करने में लगा देते हैं कही बार हम अकेले में खुद से बातें करने लगते हैं करते हैं भई सच तो ये है कि हम बिनाबाद की रही नहीं सकते हम आप कोई भी बिनाबाद की रही नहीं सकता यदि समाज में रहना है और उसके भिविन क्रिया कलापूं में हिस्सा लेना है क्रिया कलाप मतलब समाज के बहुत सारे जो काम है उनमें भाग लेना अगर तो यह अलग-अलग क्रिया कलाप हो गए कि शादी हो गया, भ्या हो गया फिर उसके बाद किसी के यहां रित्ती हो गई उन सब में अगर हिस्सा लेना है तो बिना बाद चीदा संचार के संभव ही नहीं है संचार यानि संदेशों का आदान प्रदान ज़रा सोची कि कि आप चुप रह सकते हैं बताईए, पहली बात होई है कि आप बहुत देर तक चुप नहीं रह सकते लेकिन अगर आप चुप रहना भी चाहें तो कि आप चुप रहते हुए भी कुछ ना कुछ कहना ही रहे होते तो अगर आप गर या स्कूल में चुप बैठे हो तो भी आप कुछ कह रहे होते हैं हो सकता है आप नराज हो या फिर उदास हो या फिर खुछ सोच रहे हो आप कोई दोस्त आपको चुब बैठा देख पूछ सकता है कि क्या आप किसी से नराज हैं भई या किसी बात पर उदास हैं का आर्थ ये हुआ कि आप कुछ कहकर संचार कर रहे होते हैं, उसी तरह कुछ ना कुछ कहकर भी संचार कर रहे होते हैं, हम चाहे या ना चाहे अपने देनिक जीवन में हम संचार किये बिना नहीं रह सकते हैं, वास्ता में संचार जीवन की निशानी है, मनुष्य जब तक ज प्रकृतिय में सभी जीव संचार करते हैं लेकिन मनुष्य की संचार करने की शम्ता और कोशल सबसे बहतर है। तो सभीता के विकास की कहानी संचार और उसके सादनों के विकास की कहानी है। की खोज़की। आज हम जिस संचार करांती की बात करते हैं आखिर वैक है क्या। संचार और जन संचार के भीन माद्यमों टेलीफोन, इंटरनेट, फैक्स, समाचार पत्र, रेडियो, टेलिवीजन और सिनिमा आदी के जरिये मनुष्य संदेशों के आदान परदान में एक दूसरे की बीच की धूरी और समय को लगातार कम से कम करने की कोशिश कर रहा है। यही कारणे कि आज संचार माद्यमों के विकास के साथ ना सिर्फ बागोलिक धूरियों कम हो रही हैं, बलकि सांस्कृतिक और मांसिक रूप से भी हमें एक दूसरे के करीब हा रहे हैं। में हमें ख़वर मिल जाती है। अगर वहां किसी टेलिविजन समाचार चैनल का संबांधता मुझूद हो तो हमें वहां की तस्वीरें भी तुरंद देखने को मिल जाती हैं। याद कीजिए। स्रेडियम बले न जाएं। लेकिन आप घर बैठे उस मेच का सीधा प्रसारण जिसको लाइब कहते हैं वो देख सकते हैं। सच पूजिये तो आज संचार और जन संचार के माद्यम हमारी अनिवारिया वश्कता बन गए। हमारे रोजमर्य के जीवन में उनकी बहुत आहम बूमका हो गई है। उनके बीना हम आज आदनिक जीवन के कलपना भी नहीं कर सकते। हमारे लिए सिर्फ सूचना के माद्यम हैं बलकि हमें जागरुक बनाने और हमारा मनोरंजन करने में भी अगरणी वूमका निवारे हैं। लेकिन हम जन संचार माद्यमों की आकर्शक और रोचक दुनिया के बारे में और चर्चा करें। उससे पहले ये जरूरी है कि संचार और उसकी प्रक्रिया को भारे की से समझा जा है क्यूंकि जन संचार संचार का ही एक रूप है। संचार का है सबसे पहले ये जानते हैं। उससे हमारा तात्वरे दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच सूचनाओं विचारों और भावनाओं का आदान परदान है। मशूर संचार शास्त्री बिलवर्श्रेम के अनुसार ये मशूर संचार शास्त्री हैं बिलवर्श्रेम। इनके अनुसा संचार अनुववों की साज़धारी है ठीक है दरसल एक दूसरे से संचार करते हुए हम अपने अनुववों को ही एक दूसरे से में बाणते हैं लेकिन संचार सिर्फ दो व्यक्तियों तक सीमित परिगटना नहीं है संचार के तायत सिर्फ दो या उसमें अधि पहुंचाना ही संचार है पहुंचाना है और इस प्रक्रिया को अंजाम देने में मदद करने वाले तरीके संचार माध्यम कहलाते हैं तो इस तरह हमने देखा कि संचार एक गटना के बजाए प्रक्रिया है ऐसी जीती जागती प्रक्रिया जिसमें सूचना देने और पाने वालेकि सक्रिया एक्टिब पाणे जरूरी है, देने और पाने वाला, दोनों जिन्दे होने चाहिए कोई भी अगर मरा हुआ हुआ वाना तो समझो नहीं पहुँचेगा सूचना दोनों की सक्रिय भागिदारी से ही ये प्रक्रिया पूरी होती है अगर दोनों में से कोई संचार के लिए अनिच्छुक है कोई उस मेसेज को लेना ही नहीं चाता उसकी इच्छा ही च्वाइस ही नहीं अनिच्छुक है तो इसका एक अर्थ ये भी होता है कि इस प्रक्रिया में कहीं चरणिया तत्व शामिल हैं संचार की प्रेक्रिया में कई तत्व शामिल हैं इन में से कुछ प्रमुक तत्वूं की हम यहां सिल्द सिले बार चर्चा करें संचार प्रेक की शुरुवात स्रोथ स्रोथ सोर्स होता है ना या संचारक संचारक हो गया जो बेजने वाला चलिक कोन संचारक जानते हैं संचारक स्रोत या संचारक से होती है स्रोत कहलो या संचारक कहलो देने वाला जो होता है संचार स्रोत होता या संचारक होता जो स्रोत या संचारक के कुद्देशे के साथ अपने किसी विचार, संदेश या बावना को किसी और तक पहुंचाना चाहता है तो संचार परक्रिया की शुरुवात हो जाती है जैसे आप स्वयम को सुरोत या संचारक मान लो ठीक है? मानने में कह चाहता है मान लो आपको इतिहास की किताब चाहिए लेकिन इसके लिए आपको अपनी कक्षा के मित्र से आगरा करना पड़ेगा इस तरह जैसे ही आप किताब मांगने की सोचते है संचार की प्रक्रिया शुरू हो जाती है जाहिर है कि किताब मांगने के लिए आप अपने मित्र से बाचित करेंगे या उससे लिखकर संदेश बेजेंगे बात ही इसे संदेश बेजने के लिए आप भाशा का सहार है लेते हैं भाशा असल में एक तरह का कूट, चिन या कोड है ये कोड है आप अपने संदेश को उस भाशा में कूटिक रितिया एंकोडिंग करते हैं ठीक है? पहला चरण संदेश बेजे लिए ज़रूरी है कि आपका मितर भी उस भाशा यानि कोड से परिचित हो जिसमें आप अपना संदेश बेज रहे हैं इसके साथ ही संदेश का एंकोडिंग की प्रक्रिया पर भी पूरा अधिकार होना चाहिए इसका आर्थ ये हुआ कि सफल संचार के लिए संचार का बाशा पर पूरा अधिकार होना चाहिए साथ ही उसे अपने संदेश के मताबिक बोलना या लिखना भी आना चाहिए ठीक है? एनकोडिंग करना आना चाहिए, उसको कूटी कृत करना आना चाहिए इसके बाद संचार परक्रिया में अगला चरण स्वयम संदेश का आता है तीसा चरण किसका आगया? संदेश का, मैसेज का संचार परक्रिया में संदेश का बहुत ही अधिक महत्व है संचार होता ही है जब संदेश के लिए तो महत्वत हो गई किसी संचार का सबसे प्रमखत विश्य अपने संदेश को उसी अर्थ के साथ प्राप्त करता थक पहुंचाना है इसलिए सफल संचार के लिए जरूरी है कि संचार का अपने संदेश को लेकर खुद पूरी तरह से स्पष्ट हो, संदेश जितना ही स्पष्ट और सीधा होगा, संदेश के प्राप्त करता को उसे समझना उतना ही आसान होगा, ये बात चाल लो, स्पष्ट होना चाहिए और सीधा होना चाहिए, यह नहीं कि उटपटांग संदेश आप भेहज रहे हो है उससे बात नहीं बनेगी लेकिन संदेश को किसी माद्यम माद्यम मतलब कोई सोर्स जिसको चैनल कहते है कि जरिये प्राप्त करता तक पहुंचाना होता है जैसे हमारे बोले हुए शब्द द्वनी तरंगों के जरिये प्राप्त करता तक पहुंचते हैं है ना जबकि द्रिश्य संदेश प्रकाश तरंगों के जरिए इसी तरह वायू तरंगों के जरिए भी संदेश पहुंचते हैं और जैसे खाने की खुश्बू हम तक वायू तरंगों के जरिए पहुंचती हैं स्पर्श या शोना भी एक तरह का माद्य में हैं इसी तरह टेलीफोन, समाचार पत्र, रेडियो, टेलिविजन, इंटरनेट और फिल्म अधिविन माधियों के जरीवे संदेश प्राप्त करता दक पहुंचाया जाता है मेंली हमारे कान और हमारी स्किन यह इंपोर्टेंट रोल निवाती है कानू के द्वरा हम सुनते हैं और संदेश हमारे कानू से अंदर गुशता है और केमर हम लोग टच से, स्किन पर्स से भी उसको पहुंचा देते हैं आंखें जो हैं इससे भी संदेश पहुंच जाता है तो ये जो मुखे घ्यानेंद्रियां हैं, इनसे हम लोग संदेश संचार अपने तक पहुँचा लेते हैं अब इसके बाद वला जो जरिया है वो है प्राप्त का आर्था यानि रिसीवर प्राप्त संदेश का कूट वाचन यानि उसकी डिकोडिंग करता है खूट वाचन हो गया यहां पर decoding करना encoding हो गया संदेश को बनाना और decoding हो गया संदेश को पचाना इतलब यह है decoding का अर्थ है प्राप्त संदेश में नहीत अर्थ को समझने की कोशिश जो संदेश प्राप्त हुआ उसमें जो अर्थ है उसको समझने की कोशिश उसको decoding कहते है ठीक है उसको समझने की कोशिश करने को यी decoding कह देते हैं ये एक طरह से encoding encoding का क्या है ये विपरिय है या विलोम है कि उल्टी प्रकरिया है इसमें संदेश का प्राप्त करता उन चिन्नू और संकेतूं के अर्थ निकालता है जाहिर है कि संचारक और प्राप्त करता दोनुं का उस कोड से परिचित होना जरूरी है संचार पकरिया में प्राप्त करता की भी अहम भूमिका होती है क्योंकि वही संदेश का आखरी लक्षे होता है प्राप्त करता कोई भी हो सकता है वे कोई एक व्यक्ति हो सकता है, एक समू हो सकता है या कोई संस्तात हो आगि विशाल जन समू भी हो सकता है प्राफ्त करता को जब संदेश मिलता है तो वे उसके मताबिक अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करता है वे प्रतिक्रिया सकारत्मक या नकारत्मक हो सकती है रियक्शन करता है मुझलो तो कोई आप मैसेज बेज़ते हैं तो आगये वाला जब रियक्शन करेगा तो वही उसकी प्रतिक्रिया होगी यानि आपका मित्र कह सकता है कि वह किताब देगा या नहीं संचार प्रक्रिया में प्राप्त करता है कि इस प्रतियक रोव फीडवैक कहते है संचार प्रक्रिया की सवलता में फीडवैक की आहम भूमिका होती है फीडवैक से हमें पता जलता है कि संचार प्रक्रिया में कहीं कोई बादा तो नहीं आ रही इसके इलावा फीड़ बैक से ये भी पता चलता है कि संचारेक ने जिस आर्थ के साथ संदेश बेजा था वे उसी आर्थ में प्राप्त करता को मिला है या नहीं इस फीड़ बैक के उन सारी संचारेक अपने संदेश में सुधार करता है और इस तरह संचार की प्रक्रिया आगे बढ़ती है और बढ़ती ही जाती है हम मूँ से जो भी बोलते हैं वो निरथक नहीं है वो एक मैसेज है वो आप प्यार बारा मैसेज भी दे सकते हो गाली निकाल वाला भी दे सकते हो बस समझने वाला जो है वहापी के तरह होगा तो उसको समझेगा अधरवाइस वो नहीं समझेगा ठीक है लेकिन बास्त्विक जीवन में संचार प्रक्रिया इतनी सुचारू रूप से नहीं चलती उसमें कई बादाईं भी आती है इन बादों को शोर नॉइस कहते है संचार की प्रक्रिया को शोर से वादा पहुंचाती है ये शोर किसी भी किस्म का हो सकता है ये मानसिक से लेकर तक ने की और भोतिक शोर तक हो सकता है शोर के गारण संदेश अपने मूल रूप में प्राप्त करता तक नहीं पहुंच पता सफ़ संचार के लिए संचार पक्रिया से शोर को हटाना या कम करना बहुत जरूरी है ये देखिए संचार ये रुकावट है स्रोत या संचारक संदेश बेजता है एक माध्यम से बेजता है प्राप्त करता उसको प्राप्त करते हैं फिर वो अपनी feedback देते हैं संचार के प्रकार क्या है संचार के प्रकार उनको जान लीजी ज़रा संचार एक बड़ी जटिल प्रक्रिय है जटिल क्या होती है बड़ी मुश्किल टफ टफ एक processing है उसके कही रूप या प्रकार है हम यहां अध्यन की सुविधा के लिए उन्हें अलग-अलग समझने की कोशिश करेंगे वैसे संचार के बिविन रूप या प्रकार एक दूसरे में काफी गुले मिले हैं उन्हें अलग-अलग देखना काफी मुश्किल है जैसे कभी आपने अपने मित्र को इशारे से बलाते हैं जाहिर है कि यह इशारा भी संचार है इसे सांकेतिक संचार कह सकते हैं जो हम अपने इसे बढ़ों का सम्मान से परणाम करते हैं तो उसमें मोकिक संचार के साथ साथ दोनों हतेलियां जोड़कर परणाम का इशारा भी करते हैं इस तरह एक ही साथ मोखिक और अमोखिक संचार होता है जैसे हम किसी से बाते करते हुए अपनी आँखों, चेहरे, हाथ की गती और स्वर के उतार जड़ाव के जरिये मोखिक संचार के अमोखिक क्रियाओं की मदद कर रहे होते हैं मोखिक संचार की सफलता में अमोखिक संचार की बहुत महतबून भूनका होती है हमारे जीवन की कुछ सबसे महतबून भावना मोखिक से कहीं जाद है अमोखिक संचार के जरीए भ्यक्त होती है जैसे खुशी, दुख, प्रेम, डर, आदी लोब अमोखिक प्रतिक्रिया होगी हमारे जेस्चर जब हम बात करते तो हमारे हाथ हिल रहे होते हैं तो अमोखिक प्रतिक्रिया हैं मतलब किस की हल्प कर रही हैं जो हम मुझे से बोल रहे हैं उसको और भी अच्छे से जाहिर कर रहे हैं उसको और भी अच्छा प्रूब्ड कर रहे हैं कि आप कितना involved उन सब बातों में वो बता रही है संचार के भिविन रूपों को हम एक और तरफ से देख सकते हैं याद कीजी जब आप अकेले में होते हैं तो क्या कर रहे होते हैं आपको सोच रहे होते हैं कुछ जोजना बना रहे होते हैं या किसी को याद कर रहे होते हैं ये भी एक संचार है इस संचार प्रक्रिया में संचार को प्राप्त करता है कि व्यक्ति होता है इस संचार का सबसे बुनियादी रूप है इसे अंतावयक्तिक संचार कहते हैं इंट्रापर्सनल ठीक है अपने आप में ही बाते करना इसको अंतावयक्तिक संचार कहते हैं बस हम जब पूजा यवादधया प्रातना करते वाट द्यान में होते हैं तो वेवी अंतवयक्ति संचार का उदर रहा है किसी फी संचार की शुरूइत यहीं से होती है हम पहले सोचते हैं फिर किसी उर से संबाद करते हैं पस्पष्ट है कि किसी विशे या मुद्दे पर सोच विचार करना या विचार मंत्रमी संचार का ही एक रूप है लेकिन जब दो व्यक्ति आपस में और आमने सामने संचार करते हैं तो इसे अंतरवयक्तिक इंटरवर्सनल संचार कहते हैं ठीक है भेज रहे हो आप एक दूसरे से तो उसको अंतरवयक्तिक हो गया इस अंचार में फीड़ वैक ततकाल प्राप्त होता है अंतरवयक्ति संचार की मदद सही हम आपसी समंद विक्सित करते हैं और अपनी रोजमर्रा की जरूरतें पूरी करते हैं संचार का ये रूप परिवारिक और सामाजी रिष्टों की बुनियाद है अपने वैक्तिकत जीवन में सफलता के लिए हमारा अंतरवयक्ति संचार का कोशल उनत और प्रवावी होना चाहिए इस कोशल की जरूरत हमें कदम कदम पर पढ़ती है नोकरी और दैटले करता है जैसे आपके कक्षा समू संचार का एक अच्छा उदारन है संचार में हम जो कुछ भी कहते हैं वे किसी एक या दो व्यक्ति के लिए ना होकर पूरे समू के लिए होता है पूरे ग्रूप के लिए समू संचार का उपयोग समाज और देश के सामने उपस्तित समस्या गाउं को बादचीत और बहस मुवाजसे के जरीए हल करने के लिए होता है। संसद में जब विविन मुद्वूं पर चर्चा होती है तो ये भी सम्मू संचार का ही एक उधारन है। इसी तरह गाउं की पंचायत या किसी सम्मू संचार का उधारन है। जन संचार कहते हैं मास कम्मूनिकेशन ठीक है। ये तो आजकल एक सब्जेक्ट भी बन चुका है। इसमें एक संदेश को यांतरिक माद्यम के जरीए। यांतरिक मतलब इंस्ट्रूमेंटल सोर्स के जरीए बहु गुनित किया जाता है। ताकि उसे अधिक से अधिक लोग तक पहुँचाए जा सके। इसके लिए हमें किसी उपकरणिया माद्यम की मदद लेनी पढ़ती है। अख्वार, रेडियो, टीवी, सिनेमा या इंटरनेट। अख्वार में प्रकाशित होने वाले समाचार वही होते हैं। लेकिन प्रेस के जरीए उनकी हजारों लाकों प्रतियां के प्रकाशित करके विशाल पाठक बरक तक पहुँचाए जाती है। जब जनसंचार की क्या विशिष्टा हैं। जनसंचार में फीड़एक तुरंत पराप नहीं होता है। ये तो आपको पता होना चाहिए। जनसंचार के सिरोताओं पाठकों और दर्शकों का दायरा बहुत ब्यापक होता है। साथ ही उनका गठन भी बहुत पंच मेल होता है। जैसे किसी टेलिविजन चैनल के दर्शकों में अमीर वर्ग भी हो सकता है और गरीब वर्ग भी शहरी भी और घ्रामीन भी पुरुष भी हो सकता है महिला भी हो सकता है युवा वरिद सब हो सकते हैं इसके लावा उनमें कोई दिल्ली में बैठा हो सकता है और कोई पटना में लेकिन सभी एक ही समय टीवी पर अपनी पसंद का कारेकरम देख रहे हो सकते हैं इसी से जुड़ी संचार की एक परमुक विशेषता ये है कि जन संचार माध्यम के जरिये प्रकाशित या प्रसारी संदेशों की प्रकृति सारवजनिक होती है इसका अर्थ ये हुआ कि अंतरवयक्ति या समू संचार की दुल्ण में जन संचार के संदेश सब के लिए होते हैं जन संचार का संचार के अन्य रुबूम में से एक फरक ये भी है कि इसमें संचार को प्राप्त करता के बीच कोई सीधा संबन्द नहीं होता जन संचार के लिए एक अपचारिक संचार के बिना जन संचार माध्यम को चलाना मुश्किल है जन संचार माध्यम कोई एक और महत्मोर विशेश्टा ये है कि उनमें डेर सारे द्वारपाल गेट के पर काम करते हैं जन संचार माध्यम को प्रकाशित या प्रसारित होने वाली सामगरी को नियंत्रित और निधारित करता है किसी जन संचार माद्य में काम करने वाले द्वारपाल ही ताय करते हैं कि वहां किस तरह किसामगरी प्रकाशित या प्रसारित की जाएगी जैसे किसी समाचार पत्र में संपादक और उसके सहाएक समाचार संपादक सहायक संपादक उप संपादक आदी रताय करते हैं कि सामचार पत्र में क्या छपेगा कितना छपेगा और किस तरह छपेगा इस तरह टीवी और रेडियो में भी द्वारपाल होते हैं जो उसमें परसारित होने वाली सामगरी को निर्धारित करते हैं जंसंचार मादियों में द्वारपाल की बहुत महतुपूर मानी जाती है यह उनकी ही जिम्हेधारिया की वह सारोजनिक पत्रगारिटा के सिध्धांत होसे होते हैं मूल्यों और आचार संगिता के अनुसार से आमगरी को समपादित करें और उसके बाद ही उनके आप परसारन या परकाशन की इजाज़त दें सैंसर बोड की तरह तो संचार के कारे क्या हैं इन्हें जान लो संचार के कारे देखो आप अपने रोजमर्णा के जीवने उस संचार का खूब इस्तेमाल करते हैं निस्चे ही आप उसके उपयोग और कारें से बहुत हद तक परिचीत हैं पहले से संचार विश्यक्षक जग्यों के अनुसा संचार के कहीं कारे हैं इनमें से कुछ कारें को हम यहां रिखांकित कर सकते हैं यहां आप देख रहे होंगे यह पत्रकार संचार का प्रयोग हम कुछ हासिल करने या प्राप्त करने के लिए करते हैं जैसे अपने दोस्त से किताब मांगने के लिए एक दूसरा यहां देखिए संचार के जरी हम किसी के वेवार को नियंतरित करने की कोशिश करते हैं यानि उसे हम एक खास तरीके से विवार करने के लिए कहते हैं जैसे काक्षा में शेक्षक विद्यारतियों को नियंतरित करते हैं तीसरा सूचना कुछ जानने के लिए या कुछ बताने के लिए भी हम संचार का प्रयोग करते हैं जो था अभी व्यक्ति, संचार का प्रयोग हम अपनी भावनाओं को अभी व्यक्ति के लिए या अपने को एक खास तरह से प्रस्तुत करने के लिए भी करते हैं संचार का प्रयोग हम एक समूव में आपसी संपरकों को बढ़ाने के लिए भी करते हैं बचाओ, संचार का प्रयोग हम अपनी समस्त्यों या किसी चिंता को दूर करने के लिए करते हैं, मूर्ख, संचार का प्रयोग हम अपनी रूची की किसी वस्तु या विशे की प्रति, प्रतिकरिया व्यक्त करने के लिए भी करते हैं, ठेक है, किसी वस्तु या विशे के प्र पताने के लिए संचार के प्रति के साथ प्रयोग हम अपनी किसी भूमिका को पूरा करने के लिए करते हैं क्योंकि ये परिस्तिति की मांग होती है जैसे आप एक विद्यारती के रूप में या एक डॉक्टर या एक जज के रूप में अपनी बूम का एक अनुसार संचार करते हैं तो बढ़ते हैं आगे जानते हैं जनसंचार के कारिय जिस परकार संचार के कहीं कारिय हैं उसी तरह जनसंचार माद्यों के कहीं कारिय हैं उनमें से कुछ प्रमुक कारिय इस परकार हैं सूचना देना, सबसे पहला कारे जनसंचार मादियों का प्रमुक कारे सूचना देना है हम उनके जरीए ही दुनिया वर से सूचना प्राप्त होती है हमारी जरूरतों का बड़ा हिसस जनसंचार मादियों के जरीए ही पूरा होता है मनो रंजन करना, जन संचार माध्यम अनरंजन का भी एक प्रमुक सादन है, सिनिमा, तेवी, रेडियो, संगेत के टेप, वीडियो और किताबें आदी मनो रंजन के प्रमुक माध्यम अजन्डा दाएकरना जन संचार माध्यम सूचना और विचारों के जरीए किसी देश और समाज का अजन्डा भी दाएकरते हैं संचार पत्रों समाजा चैनल किसी खास गटना या मुद्धे को प्रमुक्ता से उठाते हैं यह उन्हें व्यापक कवरेज देते हैं तो बहए गटना या मुद्धे आम लोगों में चर्चा के विशे बन जाते हैं किसी गटना या मुद्दे को चर्चा का विशे बनाकर जनसंचार माद्यम सरकार और समाज को उस पर अनुकूल प्रतिका करने के लिए बादे कर देते हैं ठीक है अजन्डे बनाना भी ये क्या है जनसंचार है तरह दरह कि अजन्डे बनाना गाउं में परिवार में गाउं में कोई गली नी बना लिया उसका एक अजन्डा बना लिया और नियूस बना लिया जन्डा ताय करना भी जनसंचार का ही एक क्या है कारे है निगरानी करना, किसी लोकतांत्रिक समाज में जनसंचार माद्यों का एक और परमुकारे सरकार और संस्ताओं के काम काज पर निगरानी रखना भी है अगर सरकार कोई गलत कदम उठाती है, किसी संगर्ण संस्ताओं को यानी में ततावरती जा रही है तो उस लोगों तक सामने लाने की जनसंचार माद्यों पर ही है विचार विमर्ष के मंच ठीक है कुछ मंच बनाना है ना जनसंचार माद्यों के कारह ये भी है कि वह लोग तंतर में विविन विचारों को विवेक्ती का मंच उपलब्द कराते हैं इसके जरिये विविन विचार लोगों के सामने पहुंचते हैं जैसे किसी सामाचार पत्र के संपादगे प्रिश्ट पर किसी कटना या मुद्धे पर विविन विचार रखने वर लेकर अपनी राहे वेक्त करते हैं इस तरह संपादक के नाम चिठी स्थम में आम लोगों को अपनी राय वेक्त करने का मुका मिलता है इस तरह जनसंचार माद्यम विचार विमर्ष के मंज के रूप में भी काम करते हैं भारत में जनसंचार माद्यमों का विकास भारत में आज जनसंचार के आदुनिक मादियम जिस रूप में मौधूध हैं उसकी प्रेणना भले ही पहस्चमी जनसंचार मादियम रहे हो लेकिन हमारे देश में भी जनसंचार मादियम का इतिहास कम पुराना नहीं ए बड़ी सायता के साथ इसके बीच पौरानिक काल के मित्खिये पात्रों में खोजे जा सकते हैं देवर्शी नारत को भारत का पहला समाचार वाचक माना जाता है जो वीना की मदुर जंकार के साथ धरती और देवलोग के बीच संबाद सेतु थे उनी की तरह महाबारत काल में महाराज दृतराष्टर और रानी गंदारी को युद्ध की जलक दिखाने और उसके विवरन सुनाने के लिए जिस तरह संजे की परिकलपना कीगी है वै कत्यन समरिद संचार विवस्ता की और इशारा करती है तो ये देख लीजिए कुछ चितर है बहुत संदर संदर चितर इनसे भी आपको समझ रहे होंगे ये चितर जो है शिकार के चितर है जिसे शिकार का संदेश पहुंच रहा है बिम बिटका के गुफा चितर है चीक है गुफाओं के बारे में हमें संदेश प्राप्त होता है तो जनवावनाओं को राय दरवार तक पहुंचाने और राजा का संदेश जनता के विच पसाइद करने के समरित बिवस्ताओं के उधारन बाद में भी दिखाई पढ़ते हैं चंदर गुत मोरे आशोक जैसे समराटों के शासनकाल मस्थाई महत्व के संदेशों के लिए शिला लेकों और रसामाई किया तातकालिक संदेशों के लिए कच्छी स्याहिया रंगों से संदेश लिखकर प्रदेशित करने की विवस्ता और मजबूत हुई तब वकाइदा रोज नामचा लिखने के लिए करमचारी नियुक्त किये जाने लगे और जन्ता के भी संदेश बेजने के लिए यह सही विवस्ता की लेकिन भारतिय संचार परंपरा की खासिए यह भी रही है कि राय दरवारों के समान अंतर हमारे यहां लोक माध्यमों की भी सुल्जी विवस्ता मौजूद रही है इसके संकेत प्राग इतिहासी काल सही मिलते हैं बीम बेटका की गुफा चितर इसके प्रमान है यह समान अंतर विवस्ता बाद में कटभुतली और लोक नाटकों की विविद शालियों के रूप में दिखाई पड़ती है देश के दूसरे छेते तक संदेश महुंचाने और जन्मत निर्मान करने का काम भी करते थे लगिन जनसंचार के आदनिक माद्यमों के जो रूप आज हमारे यहां है वे निस्चे ही हमें अंग्रेजियों से मिलें चाहे समाचार पत्र हो या रेडियो टेलिविजिन या इंटरनेट समी माद्यम पस्चियम से ही आए हमने शुरुआत में उन्हें उसी रूप में अपनाया लेकिन दीरे दीरे वे हमारी संस्कृतिक विरासत के अंग बनते चलेगे चाहे फिल्में हो या टीवी सीरियल एक समय के बाद बेवी भारती नाटे परंपरा से परचालित होने लगत है वही जनता की वागेदारी भी सुनिश्चित करता है जनसंचार माद्यम के वरत्मान प्रचली रूप में प्रमुक हैं समाचार पत्र पत्रिका हैं रेडियो टेलिविजन सिनेमा और इंटरनेट माद्यम के जरिए जो भी सामगरिया जनता दक पहुंच रही है राष्टर तो आगे बढ़ते हुए हम बताते हैं आपको कि समाचार पत्र पत्र पत्रिका हैं जो हैं वो किस तरह से जनसंचार को बढ़ावा देती हैं जनसंचार की सबसे मजबूत कड़ी पत्र पत्रिका या प्रिंट मीडिया ही है यह पत्रिका दिख रही होगी अब मैगजीन ताके कारण रेडियो टेलिविजन की ताकत ज्यादा मानी जा सकती है लेकिन वानी को शब्दों के रूप में रिकॉर्ड करने वाला अरंबिक माध्यम होने की वज़ा से प्रिंट मीडिया का मात्व हमेशा बना रहेगा। पाठक तक पहुंचाना है अला कि तीनों ही काम आपस में गहरे जुड़े हैं लेकिन पत्तरकारिता के तहट हम पहले दो काम को ही लेते हैं। ठीक है संकलित करना और संपाधित करने वले दो कामों को क्योंकि प्रकाशन और वितरण का कारे तकनीकी और प्रवंद्गी विवागों के आधिन होते हैं जबकि रिपोर्टिंग और संपाधन के काम के लिए एक शिशेश बोधिक और पत्रकारिय कोशल की अपैक्षा होती है जहां बाहर से ख़बरे लाने का काम संपाधताओं का होता है वहीं तमाम ख़बरों, लेखों, फीचरों की विवस्तित तरीके से संपाधत करने और सुरूची पूर्ण डंक से छापने का काम संपाधत है विवाग में काम करने वाले संपाधत कुगा होता है आज पत्रकारिता का छेतर भी बहुत बैपक हो चला है खबर का समन्द किसी एक या दो विश्यों से नहीं होता दुनिया के किसी भी कौने के गठना समाचार बन सकती है बशरते कि उसमें पाठकों की दिल्चस्पी हो या उसमें सारवजनिक हितनी हित हो हलाकि दुनिया में अख़वारी पत्रकारी तक वस्तित्माय 400 साल हो गए है लेकिन भारत में इसकी शुरुआ सान 1780 में जेम्स ऑगस्ट हिकी के बंगाल गजट से हुई जो कलकता कोलकता से निकला था 1780 ठीक है 1780 में जेम्स ऑगस्ट हिकी के बंगाल गजट से हुई ठीक है जबकि हिंदी का पहला सब्ताहिक पत्र उदंद मारतंडवी गलकता से ही 1826 में पंडित जुगल किशोर शुकल के संबादन में निकला था हिंदी बढ़ते हैं गए यह आपको दिखराओ का समचार पत्र यहां बहुत सारे आपको समचार पत्र सरस्वती दिख रहा है हिंदोस्तान टाइम्स दिख रहा है विशाल भारत दिख रहा है अजादी के दिन का हिंदोस्तान हिंदी के विकास में अगरणी मुमकाने वाली सरस्वती और प्रेमचंद द्वारा संपादित हंस का पहला अंख विभी सथी सदी के साहते विद्लाव पत्र मतवाला बनार सीदास making द्वारा संपादित जुलाई 1949 का विशाल भारत तो देखिए ये एक गतिविदी है जो बच्चों के करने के लिए है ठीक है लिखाएगा भाषा के विकास में शुरुआती है खवारों और पत्रिकाओं ने बहुत महत्वों ने भूमिका निवाई लिहाँ से भारतिंदू हरिस्चिंदर का नाम हमेशा सम्मान के साथ लिया जाएगा जिन्होंने कई पत्रिकाओं निकाली अजादी के अंदोलन में भारतिये पत्रों ने आहम भूमिका निवाई महात्मा गांदी लोकमाने तिलग और मदन मोहन माल भी जैसे निताओं ने लोगों को जागरुक बिनाने के लिए पत्रकार की भूमिका निवाई गांदी जी को हम समकारिन भारत कसा अब से बड़ा पत्रकार कह सकते हैं क्योंकि आज़ादी दिलाने में उनके पत्रों ने महत्मा भूमिकाने हुए जादी के पहले के प्रमुक पत्रकारों में गनेश चंकर विद्या थी, माकलनाल चतुर वेदी, महावीर पसाद वीवेदी, बावुरा, विश्णुरा, पराड़कर, परताब, नारायन, रामविक्ष, बेनिपूरी और बाल मुकंद गुथे हैं, समय के महत्रपूर्न अखवारों और पत्रिकाओं में केसरी, हिंदोस्तान, सरस्वती, हंस, कर्मवीर, आज, प्रताब, प्रदीपूर, विशाल, बारत, आदी, प्रमुके हैं, ठीक है? लेकिन जहां आजादी से पहले पत्रकारिता का लक्षे सॉधिंता की प्राप्ति था, वहीं आजादी के अबाद पत्रकारिता का लक्षे बदलने लगा शुरादी दो दश्कुन तक पत्रकारिता राष्टर निर्मान के पति पति बत देखती थी लेकिन उसके बाद उसका चरितर वेवसाइक और प्रोफेस्टनल होने लगा ये कारण है कि कुछ लोग कहते हैं कि अजादी से पहले पत्रकारिता एक मिशन थी लेकिन अजादी के बाद वेवस्था वेवसाय बन गई अजादी के बाद अधिकतर पुरानी पत्रिकाएं बंद हो गई और कहीं नए समचार पत्रों पत्रिकाओं का प्रकाशन शिरू हुआ अजादी के बाद के प्रमुख हिंदी अक्वारू में नवारत टाइम्स जनसंता नई दुनिया राइस्तान पत्रिकाओं अमर उजाला देनिक बासकर देनिक जागरन और पत्रिकाओं में दर्मयुक सापताइक हिंदोस्तान दिनमान रविवार इंडिया टोडे और आउटलुक का नाम भी लिया जा सकते हैं इनमें से कही पत्रिकाओं बंद हो चुकी हैं वाइरलेस के जरिये द्वनियों और संकेतों को एक जगा से दूसरी जगा बेजने में काम्याबी हासिल की तब रेडियो जैसा माध्य मस्तित्व में आया ठारा सो पचानुए की बात है ठीक है पहले भी शुज़िद तक सूचनों के आधान परदान का एक महत्तपूर नौजार बन चुका था शुरुआदी रेडियो स्टेशन अमेरिका शहर पिट्स वर्क न्यू यार्क और शिकागों में खुले बारत ने निसो इकिस में मुंबई में टाइमस अफ इंडिया ने डाकतार विवार के सायोग से पहला संगीत कारे करम परसारित किया 1921 में 1936 में विदिवत आउल इंडियो की स्थापना हुई और अजादी के समय तक देश में कुल नो रेडियो स्टेशन कूल चुके थे लखनाव, दिल्ली, बंबई, कलकत्ता, मद्रास, तिरुजी रापली, ढाका, लहोर और पेशावर जाहिरेंड में से तीन रेडियो स्टेशन विवाजन के साथ पाकिस्तान के हिस्से में चलेगे कुन-कुनसा लहोर, पेशावर और तीसरा कुनसा है तीसरा तो मुझे नहीं पता ढाका हो सकता, ढाका बंगलादेश में विवाजन हुआ था, भारत बंगलादेश का अजादी के बाद भारत में रेडियो बहुत ताकतवार माद्यम के रूप में विक्सित हुआ सुचना और शिक्षा के अलावा, देश की सामसिक संस्कृति को भारने और रस्टे नव निर्मान के लिए शुरू किये के कारिकरमों को एक आवाज देने के काम, देने का काम किस ने किया? रेडियो ने बढ़ते हैं आगे तो जन संचार का जो प्रतिसत है, जनता के विच आकाश्वानी का दाएरा 96% है आज आकाश्वानी देश की 24 वाशनों और 146 बोलियों में कारिकरम पस्चुत करती है देश की 96 प्रतिस्यदावादी तक इसकी पहुँच है 1993 में फ्रेक्वेंसी मौडिलेशन के शिरुवाद के बाद रेडियो के शतर में नीजी कंपनिया भी आएके आई लेकिन अभी उन्हें समाचार और समसामाई कारेकरम के परसारण के अनुमती नहीं है 1997 में अकाशवाणी और दूरदर्शन को केंदर सरकार ने सीधे नियंतरन से निकाल कर परसार बारती नाम के स्वायत शासी निकाए को सौम दिया गया असल में लंबे अरसे तक सरकारी नियंतरन में रहने के कारण रेडियो में आगई जड़ता को तोड़ने की पहले 1995 में उचितम ने हैले के एक फैसले ने की इस फैसले में कहा गया कि ध्वनी तरंगों पर किसी का एकादाईकार नहीं हो सकता और उन्हें मुक्त किया जाना चाहिए FM के दूसरे चरण के साथ देश के 90 शहरों में 350 से अधिक नीजी FM चैनल शुरू हो रहे हैं इसके साथ इस आमदाईक और कम्यूनिटी रेडियो के अंदरों के आने से देश में रेडियो की नई संस्क्रिटी अस्तित्म में आ रही है रेडियो एक द्वनी मात्यम है इसकी तातकालिकता गनिश्टा और प्रवाव के कारण गांदी जी ने रेडियो को एक अद्वूत शक्ति कहा था द्वनी तरंगों के जईगे संदेश के कोने कोने तक पहुंचता है दूर दराज के गवों में यहां संचार और मरंजन के अने सादन नहीं है होते वहां रेडियो भी एक मातर सादन है बाहरी दुनिया से जुनने का फिर अख़वार और टैलिविजन की तुलना में सबसे बहुत सस्ता भी है इसलिए भारत के दूर दराज के इलागों के लोग उन्हें रेडियो कलब बना लिए है अकाशवानी के अलावा सेंकडो निजी एफम स्टेशन और बीवी सी वाइस ऑफ अमेरिका ड़चे वेले रेडियो जर्मनी मास्को रेडियो रेडियो पैचिंग रेडियो अस्ट्रिया जसे केंग विदेशी प्रसारों हम हम अमेच्यो और रेडियो कलब हूं स्वतंदर समुध वारा संचारी पंजी की रेडियो स्टेशन का जाल बिचा हुआ है तो अभी इस वीडियो हम यहीं तक पढ़ेंगे इसके बाद हम पढ़ेंगे जन संचार का एक और माध्यम टेलिविजन इसके विशे में जानते हैं अभी तक हम इतना ही पढ़ेंगे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुडे रहे हैं हमारे चैनल के साथ ठीक है ये एक टास्क है जो गतिविदी है अपने ट्रांजिस्टर पर आकाश्वनी के स्थाने के अंदर से परसारित होने वाले कारेकरम वो सुनिए विशेकर 8 वजे सुगा और राती 8.45 वजे हिंदी में परसारित होने वाले राष्टिय समाचार बुलिटन सुनिए इसके साथ ही शाम 7 वजे बीवीसी परसारित होने वाले समाचार भी सुनिए पार्ट टू भी इसका दिखिए पार्ट वन यहीं तक था ठीक है पार्ट टू इसका बनाया जाएगा उसे भी आप जुरूर देखें दन्यवाद